नमो नमः। ऑनलाइन Sanskrit Learning Center में आपका पुनः स्वागत है। आइए आज हम षष्ठी कक्षा के शब्द परिचय द्वितीय पाठ, इस पाठ का वाचन और हिंदी अनुवाद, हिंदी व्याख्या करेंगे। आइए बच्चों, पूर्व पाठ में यानी प्रथम पाठ में हमने मिलकर अकारांत पुंलिंग शब्द जिनके अंत में अ आ रहा था, ऐसे शब्द जैसे गजः, अजः, बालकः, वृक्षः इत्यादि शब्दों का अभ्यास हमने किया था। एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में होते हैं इत्यादि इत्यादि भी हमने विषय को पढ़ लिया था। तो आइए आज हम आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों का प्रयोग और अभ्यास सीखेंगे। देखो, पाठ में सर्वप्रथम क्या क्या है, कैसे लिखा है, उसको देखते हुए, समझते हुए हम इसका हिंदी रूपांतरण भी करेंगे। पहला वाक्य है एषा का। देखो, एषा का यानी यह क्या है। एषा शब्द नजदीक में अवस्थित किसी वस्तु को जो स्त्रीलिंग में है उसको बताता है। एषा का यह क्या है, इस झूला को दिखाया जा रहा है, इसको समझाने के लिए, इसको पूछने के लिए कहा जा रहा है कि एषा का। अब इसका उत्तर होगा एषा दोला, यानी यह झूला है। यह यानी पास में, नजदीक में जो हो उसको यह कहने के लिए हम संस्कृत में ऐसा ऐसा भी प्रयोग करते हैं। देखो अगला वाक्य है दोला कुत्र अस्ति। दोला यानी झूला, कुत्र कहाँ पर, अस्ति है, झूला कहाँ पर है। इसको बताने के लिए संस्कृत में क्या वाक्य है? दोला कुत्र अस्ति। दोला उपवने अस्ति। दोला उपवने अस्ति। दोला यानी झूला, उपवने यानी बगीचे में, बगीचे में है, अस्ति है। देखो यहाँ पर एक चित्र है, किसका चित्र है ये? प्रश्न है सा का। सा यानी वह, दूर में अवस्थित कोई वस्तु हो तो वो स्त्रीलिंग में होगा तो हम सा शब्द का प्रयोग करके पूछते हैं वह क्या है। सा का वो क्या है। सा घटिका, वह घटिका है, वो घड़ी है। वो क्या है? वो घड़ी है। घटिका किम सूचयति? घटिका घड़ी किम क्या सूचयति सूचित करती है अथवा बताती है। घड़ी क्या बताती है? घटिका समयम सूचयति। घटिका यानी घड़ी, समयम यानी समय को सूचयति सूचित करती है या बताती है। यानी घड़ी हमको क्या बताती है? समय बताती है। तो दूर में अवस्थित किसी वस्तु को स्त्रीलिंग में पूछना हो तो सा का प्रयोग होता है, वो भी एक वचन में। अब हम दो वचन में देखते हैं क्या है। ए ते के, यहाँ पर दो चिड़िया हैं। दो क्या है यहाँ पर? चिड़िया हैं। इनको दिखाते हुए प्रश्न किया जा रहा है एते के, ये दो कौन हैं? एते ये दो, के अर्थात कौन हैं? किम एते कोकिले, एक और प्रश्न है, किम क्या, एते ये दो, कोकिले कोयल हैं। देखो ये पास में होने के कारण एते, एक होने के कारण ऐसा, दो होने पर एते। एते के, किम एते कोकिले, क्या ये दो कोयल हैं? देखो क्या ये कोयल हैं क्या? न, एते चटके, नहीं ये दो गौरैया हैं। गौरैया जानते हो ना? न नहीं, एते ये दोनों चटके गौरैया हैं। चटके किम कुरुतः, ये दो गौरैया, चटके यानी दो गौरैया, किम कुरुतः क्या कर रही हैं? एते विहरतः, ये दो विहार कर रही हैं। ये दो गौरैया भ्रमण कर रही हैं या फुदक रही हैं, या ये दोनों गौरैया विहरतः यानी फुदक रही हैं। अब देखो यहाँ पर दो क्या है गाड़ी और इसके अंदर कोई महिला गाड़ी को चला रही है, यानी दो चित्रों में दो महिला ड्राइवर हैं। दूर में गाड़ियां चल रही हैं ना, इसलिए यहाँ पर ते लिखा हुआ है। सा एक दूर में होने पर, ते दो दूर में होने पर, सा ते, ते के। देखो ते यानी वे दो कौन हैं। वे दो, देखो गाड़ी के अंदर बैठी हुई महिला है ना, उनको लेकर पूछा जा रहा है वे दो कौन हैं। ते चालिके स्तः, वे दोनों महिला ड्राइवर हैं, महिला चालिका हैं। ते किम कुरुतः, वे दोनों क्या कर रही हैं। ते यानी वे दोनों, किम कुरुतः क्या कर रही हैं। ते वाहनम चालयतः, ते वे दोनों, वाहनम वाहन को, चालयतः चलाती हैं, वे दोनों वाहन को चलाती हैं। अब देखो एक और चित्र है, इस चित्र में तीन गोल गोल वस्तु हैं, है ना। चलो पढ़ते हैं। एताः काः, एताः ये पास में रखे हुए, ये सारे दो से अधिक के लिए बहुवचन का प्रयोग होने के कारण ये सब क्या हैं, ये सब क्या हैं।
एताः स्थालिकाः, एताः ये सब स्थालिकाः थालियाँ हैं। किम एताः गोलाकाराः? किम क्या एताः ये गोलाकाराः गोल आकार के हैं? गोल आकार के हैं क्या? आप देखिए, आम एताः गोलाकाराः एव। आम अर्थात हाँ, एताः ये सब गोलाकाराः गोल आकार के एव यानी ही हैं। एव का मतलब ऐसे ही हैं, ऐसा कहने के लिए संस्कृत में एव इस अव्यय का प्रयोग करते हैं। आम एताः गोलाकाराः एव ऐसे बोलते हैं, यानी हाँ ये थालियां गोल आकार के ही हैं। देखो दूर में एक चित्र है, उस चित्र में कुछ बकरियां हैं, तो हम पढ़ेंगे इसको ताह काह, यानी वो दूर में कोई है, वो स्त्रीलिंग में है, तो हम क्या कहेंगे? ताह सा ते ताह। ताह काह वे क्या हैं? ताह काह वे क्या हैं? ताह वे अजाह बकरियां हैं। बकरी एक वचन, बकरियां बहुवचन है ना, तो ताह अजाह वे बकरियां हैं। ताह किम कुर्वन्ति, वे क्या करती हैं? ताह वे किम क्या कुर्वन्ति करती हैं। ताह चरन्ति वे चरती हैं। तो वो क्या कर रही हैं? घास चर रही हैं ना। इस प्रकार से सा ते ताह एषा एते एताह का प्रयोग करते हुए स्त्रीलिंग के शब्दों के साथ वाक्य बनाया जाता है। चलो बच्चों, इस आकारांत शब्दों का कुछ रूपरेखा समझते हुए आज का पाठ हम यहीं पर विश्राम करते हैं। इस पाठ के अभ्यास भाग को लेकर हम पुनः हम आपके साथ उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमो नमः, धन्यवादः, पुनर्मिलामः।